हेलो नमस्कार आदाप सस्रियाकाल गुण मॉर्णिंग दोस्तों जीयस वाले भई आपका हार दिक स्वागाते हो में भी निंदन करते हैं तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जीयस की फुल प्रिपरेशन कराते हैं जो किसी भी एक्जाम में जिसमें भी जीयस पूछी जाती है क उसमें समाहित होते हैं तो दोस्तों हम लोग मौलिक अधिकारों का चैप्टर पढ़ रहे थे मौलिक अधिकारों में हम लोग जो है समानता का अधिकार और सतनतरता का अधिकार पढ़ चुके थे अब दोस्तों हम लोग चुरू करते हैं शोशन के विरुद अधिकार तो द किनों शर्दों को बहुत ध्यान से समझते हैं दुर व्यापार बेगार और बलाच्रम दुर व्यापार का मनलब किसी व्यक्ति का उपयोग व्यापार से संबंदित बुरे व्यापार से संबंदित नहीं किया जाएगा जैसे वेश्यवृत्ति वेश्यवृत्ति यदि किसी व 226 के तहट उचनेले में अपने अबाद दायल कर सकता है उसका दोस्तों देवदासी प्रता होती है देवदासी का मतलब होता है जैसे दोस्तों पहले मंदिर होते थे मंदिरों में लोग अपनी जो लड़कियां होती थी जो अविवाहिद लड़कियां होती थी उनको मंदिरो तो दो दो समय जैसे जैसे आगे बढ़ता गया तो अने फैलने लगा तो दोस्तों तो तो दुर व्यापार में दो चीज़े विश्य विर्ट और देवधासी पर रोख है उसके बाद बेगार आ जाता है, बेगार का मतलब होता है पर्याप्त मजदूरी दिये बीना कारे करते हैं, हम लोग देखते रहते हैं कि जबरदस्ती लोगों से उनको पर्याप्त मजदूरी नहीं दी जाती है, मतलब दो सो का काम है तो उनको डिल सो सो रुपए दिया जाता यह जड़ातर हम लोग देख लेते हैं की जंडर इनेक्कृंतियमे भी हम लोग तो मैलाएं भी पॉर्षों के बराबर उतना वहीं कार करती है लेकिन उनके साथ बेगारी वाला कार कर दिया जाता है मतलब उनको आध्वेतंडे तुर्षों की भी साथ होता बलाच्रम। तो दोस्तों इन्हें सब मतलब अनोचे 23 में क्या वागा था निए दूर वियाप़ंची प्रथा और वेश्यावष्य वरिति पर रोख हैं। में परियाप्त मजदूरी दिये बिना कारे कराना और बलाच्रम में जबरदस्ति किसी से कारे कराना यह हो जाता है उसके दोस्तों इसके संबंद में संसद में कुछ कानून बनाए हैं शोशन को रोकने के लिए बहुत आसान याद करना तीन कानून आप लोग पढ़ेंगे इमानदारी बरती जाएगी लेकिन जैसे गांदी जी भी कहते हैं कि नयतिकता विहिन व्यापार सामाजिक पाप है तो 1956 में अनयतिक व्यापार निवारन अधिनियम की बात की गई उसके आद 1976 में बद्वा मजदूरी उन्मूलन अधिनियम मलब बद्वा मजदूरी पर रो लेकिन इसके अंतर्गात क्या है राज राज लोक उद्दिश रहे सकता है लेकिन सेव करत नहीं किया जाएगा दर्म के हैं इन्ससेवा ले लो ये इस वंच के हैं इन्ससेवा लेलो तथा कति दलिक जाती के हैं तो इन्ससेवा ले लो ऐसा dieta खर सेवा लेने में इस सभी से परे होगा अ जयती रभ के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव वो नहीं कर सकता है ठीक है अब उसके दोस्तों अनुछे 24 आ जाता है 24-14 यह याद रखना है हमको भी 23-24 में confusion हो जाता था तो हमने कारखाना खतरनाक उद्योगों में कार नहीं करा जाएगा अनुछे 24 में यह वरलित है कि 14 वर्स तक के बच्चों को किसी भी खतरनाक काम में कार नहीं करा जाएगा और इसी संबंध में अब जैसे अनुछे 23 में लोग पढ़ चुके ना है 1956-1976 अब देखे 66 की पुर्णाविर्ति हो रही है अब इसमें भी दो चीज़े आ गई है 1986 और 2016 बहुत आसानी से याद हो जा रहे कि नहीं खुद कहरा है कि याद करो हमको है कि नहीं दिमाग लगाना ही नहीं खुद कहरा है कि हमको याद कर लो तो दोस्तों 1986 भी हम लोग द दोस्तों 1956 में क्या था अनेयतिक व्यापार निवारन अधिनियम ये धान लेगना है कि अनेया में आता है वाल अ किशोर श रळंप प्रतिशेद और रीनियम अ अधिनिय अ 내용 अब दोस्तों जो 2016 में ये कानूं पास होता है बाल श रम और श रंफ किश्रम प्रतिशेद वा विनियम अ अधिनियम इसमें क्या कहा गया 14 वर्ष टक के सभी बालकों के बालश्रम पर रोक लगा दी गई दोस्तों, ठीक है, 14 वर्ष तक के जो कोई भी बालख होगा, किसी भी प्रकार पर उससे बालश्रम नहीं करवा जाएगा, और 14 से 18 वर्ष के जो किशोर होंगे, उनको खतरनाक उद्योगों में कारिय नहीं दिया जाएगा और उसके बाद 1986 आता है, बालश्रम परतिशेद और विनियमन अधिनियम, 2016 में आता है, बालश्रम पिशोर श्रम अधिनियम आता है दोस्तों, तो दोस्तों हमको ये सारी चीजे याद रखनी है, अनुछे 23 और 24 के तहर्ट, ठीक है दोस्तों, बाकी दोस्तों हम लोगों के शोशन को विरुद अधिकार समाप्त हो गया बहुत ही डीटेल में पढ़ें कोशन हता है तो इनसे बाहर नहीं जाएगा ठीक है अब दोस्तों हम लोग अगली क्लास में मिलेंगे धार्मिक सोतंतरता के अधिकारों के साथ अब मिलते हैं अगले सेशन में जहिन जभारत